इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 12th का हिंदी का आपका, जैसे कि न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग हम जो है आपकी समरी और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहे हैं। तो अगर किसी को नहीं पता हो तो Class 12th की हिंदी चल रही है आपकी। चैप्टर जो है आपका पांचवा है। पहला आपका जो एक था चैप्टर, उसके बाद जो है ये सारे चैप्टर जो है कटे हुए हैं। मैंने आपको जो है हिंदी का पहले भी सिलेबस बताया है। आपका देवसेना का गीत और कार्नेलिया के गीत आ रहा है। बाकी उसके बाद आपके चैप्टर नंबर दो हो गए, तीन हो गए, चार हो गए, ये तीनों जो चैप्टर है ये आपके कटे हुए, तो ये आपको याद रखना है। हम चैप्टर फाइव पे आए डायरेक्ट और इसके हम समरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो निकलते हैं उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। और ये बुक है आपकी अंतरा। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। इसका हम एक कम है चैप्टर का नाम और इसको लिखा है विष्णु खरे। इनका नाम है विष्णु खरे। इन्होंने जो है लिखा है एक कम और इसमें जो है बताया गया है कि जो हमारी जो है स्वतंत्रता होती है, हमारा जब देश आज़ाद होता है उसके बाद जैसे जो लोग हैं उनके बारे में बताया कि जो है स्वतंत्रता के बाद जो है ईमानदारी बहुत कम रह गई और भ्रष्टाचारी जो है बेईमानी से जो है अमीर जो है वो बहुत तेज़ी से हो गए लोग, ये सारी चीज़ें बताया गया है। तो चलिए करते हैं डिस्कस। सबसे पहले है इसकी समरी देखते हैं। तो इस कविता में विष्णु खरे ने स्वतंत्रता के जो बाद है उसके माहौल पर प्रकाश डाला है कि स्वतंत्रता के बाद जो लोग हैं, बाद लोग ईमानदारी राष्ट्रीय भावना से दूर हो गए। ईमानदारी हो गया आपका और राष्ट्रीय भावना से क्या है, जो लोग थे वो दूर होते चले गए। कब? हम जब भारत आज़ाद हुआ था दूर हो गए और उसका स्थान जो है भ्रष्टाचार और बेईमानी ने ले लिया। आप पहले के देखोगे अगर आज़ादी से पहले तो ऐसे बहुत सारे थे जो अपने देश को देखते थे कि भावना की नज़र से कि हमारा देश है, हम इसे छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। लेकिन उसके बाद से ये तो नहीं हुआ कि हम इसे छोड़कर नहीं जाएंगे, लेकिन जो है ये ज़रूर हो गया, भ्रष्टाचार आ गया आपका, बेईमानी ने जो है आज़ादी के बाद लोगों के मन में ये रूप ले लिया। इन तरीकों को अपनाकर जो है लोग अमीर हो गए। ये क्वेश्चन आता भी है, किन तरीकों को अपनाकर मतलब लोग जो है अमीर किस लोगों को कहा गया है, तो ये भी पूछा जाता है, मैं आगे बताऊंगा आपको। समरी में अगला जो है आपका एक ये है जिसमें इन तरीकों को अपनाकर क्या है लोग अमीर हो गए, भ्रष्टाचार हो गया और बेईमानी, इन तरीकों को अपनाकर जो है लोग अमीर हो गए। जिन लोगों ने इन तरीकों को नहीं अपनाया उनको क्या है, इस जो कवि आपके विष्णु खरे, उन्होंने उनको गरीब बताया एक तरह से, मतलब रोज़मर्रा की चीज़ों के लिए भी वो एक दूसरे के जो है सामने हाथ फैलाकर फैलाने के लिए मजबूर थे, यानी भीख मांगने के लिए मजबूर थे। जिन्होंने क्या है भ्रष्टाचार और बेईमानी नहीं की और जिसने की उनको अमीर बताया गया। तो ये आपका था समरी जिसमें जो है हमारी स्वतंत्रता के बाद जो है जो व्यक्ति अमीर बने उनके बारे में कहा गया कि उन्होंने क्या है बेईमानी करी या भ्रष्टाचार किया है, और जो व्यक्ति गरीब रह गए वो उन्होंने ना भ्रष्टाचारी किया है ना ही बेईमानी की है, जिससे क्या है वह गरीब हो गए और वो जो है दूसरों के सामने जो है हाथ जोड़ने या फैलाने के लिए मजबूर हो गए। तो ये याद रखना है आपको कि ये जो लिखा गया है वो विष्णु खरे द्वारा लिखा गया है और इससे आपको अगर कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको बता देना है। और ये था आपका समरी। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। समरी जो था बहुत छोटा था, इसमें इतना ही है। आपको पंक्तियाँ दे दिया जाएगा जिसमें आपके जो है कवि का नाम पूछ लिया जाएगा, फिर एक कम कविता में जो है कुछ भी पूछ सकता है जो मैंने आपको समरी में बता दिया है, ठीक है। इसके बढ़ते इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ, तो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो निकलते हैं वो दो क्वेश्चन है कि हाथ फैला फैलाने जो वाले जो व्यक्ति है उसको कवि ने जो ईमानदार क्यों कहा है। तो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपको आ, करने हैं। ये दोनों दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलते हैं इस चैप्टर से, तो इनको ज़रूर करिए। पहला क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया कि हाथ फैलाने वाले जो व्यक्ति है उसको कवि ने जो है ईमानदार कहा है, क्यों क्यों कहा ये बताना है आपको, ये क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो हाथ फैलाने वाले जो व्यक्ति है उसको कवि ने ईमानदार इसलिए कहा है क्योंकि ना तो उसने जो है भ्रष्टाचार किया, ना जो है बेईमानी करी, तो इसलिए जो है कवि ने उसे जो है एक तरह से कहा है कि वो जो है ईमानदार है। हाथ फैलाने वाले कवि व्यक्ति को, मतलब हाथ फैलाने वाले को कवि ने ईमानदार इसलिए कहा है क्योंकि ईमानदार होने के कारण उसने भ्रष्टाचार और बेईमानी को नहीं अपनाया नहीं अपनाया, जिसके कारण जो है वो गरीब रह गया। यदि वह भ्रष्टाचारी करता तो वह भी जो है अमीर बन जाता, उसे किसी के आगे हाथ फैलाने और जो है भीख मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती। यहाँ पे थोड़ी गलती हो गई है, मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती। यह सज़ा उसके लिए मिली क्योंकि वह ईमानदार था। तो गरीबी की सज़ा कैस क्यों मिली है, अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि एक कम में गरीब व्यक्तियों को क्या सज़ा मिली है, तो इसके लिए क्या है वो जो दूसरे व्यक्तियों के आगे जो है रोज रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, जैसे हमें जो नीड होती है बेसिक नीड, पानी हो गया आपका, रोटी, ये सारी चीज़ें, उनके लिए भी जो क्या है व्यक्ति जो है दूसरे के आगे जो है हाथ फैलाने लग गए। तो ईमानदारी किस जो है आप कह सकते हो कि जिन्होंने जो भ्रष्टाचार किया है वो बेईमान थे एक तरह से, और जो ईमानदार थे वो गरीब गरीब वर्ग के थे ज़्यादा। तो ऐसे बांटा गया इनको। और ये था आपका इसका आंसर कि हाथ फैलाने वाले व्यक्ति को कवि ने ईमानदार क्यों कहा है, क्योंकि वो जो है भले ही वो गरीब हो लेकिन उन्होंने कभी भ्रष्टाचार या बेईमानी नहीं करी, और जिसकी वजह से क्या है कि इनको दूसरों के आगे जो है हाथ फैलाना पड़ता है। ये समझ गए होंगे आप। अगला जो क्वेश्चन पूछा जाता है, कवि ने अपने आप को भी लाचार कहता है कवि, कामचोर धोखेबाज कहता कहता है अपने आप को कवि ने। क्यों कहता है? क्योंकि कवि जो है ये सब जानते हुए भी जो है लोगों की मदद नहीं कर पाता है, जो गरीब वर्ग के लोग, मतलब जो गरीब लोग होते हैं जो दूसरों के आगे हाथ फैलाते हैं। तो कवि ने स्वयं को लोचा लाच लाचार, कमजोर, सॉरी कामचोर और धोखेबाज क्यों कहा है?
तो कवि ने स्वयं को लाचार, कामचोर और धोखेबाज इसलिए कहा है क्योंकि वह चाहकर भी क्या है, इन लोगों की सहायता नहीं कर पा रहा था। कभी ऐसे भ्रष्ट और काम आ, काम चोरी के वातावरण में अपने आप को असमर्थ जो है महसूस कर रहा है। वह ईमानदार लोगों की सहायता तो नहीं कर पा रहा है, लेकिन वह उनकी राह में बाधा भी नहीं बनना चाहता। तो ये सारी चीज़ें हैं। I hope कि आपको समझ आ गया होगा कि कवि ने जो है स्वयं को लाचार, कामचोर और धोखेबाज क्यों कहा है, क्योंकि वह चाहकर भी जो है लोगों की मदद नहीं कर पाया। यही है इसका आंसर। I hope कि आपको समझ आ गया होगा। और इस चैप्टर जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो तीन नंबर के पूछे जा सकते हैं आपके इस चैप्टर से, मतलब ऐसी कविता वाले चैप्टर से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें तीन नंबर के होते हैं। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको रेडी कर लेना है और बाद में जो है मैं बता दूंगा आपको पंक्तियों के बारे में। जब आपका एग्ज़ाम होगा तो कोई एक या दो पंक्तियाँ ऐसी दूंगा जो बहुत चांसेस है एग्ज़ाम में आने की, तो उसको आप रेडी कर लेना। बाकी आप समरी समझ रहे होंगे तो ऐसे कोई क्वेश्चन आएंगे तो आप कर दोगे, मुझे पता है। तो ये I hope कि आपको समझ आ गया होगा। ये था आपका चैप्टर नंबर पाँच जिसको लिखा है विष्णु खरे ने। ये पूछा जाता है कि किसने लिखा है। और ये थे आपके जो है summary plus most important question. I hope कि आपको समझ आ गया होगा अच्छे तरीके से। और अगर आपने अभी तक हमारा जो प्रीवियस चैप्टर था जिसको आपके जयशंकर प्रसाद जी द्वारा लिखा गया था, एक देवसेना का गीत हो गया, एक कार्नेलिया का गीत, दोनों ही करवा दिया गया है। अगर किसी भी बच्चे ने नहीं देखा हो तो चैनल पर जाकर देख सकते हो, वहाँ भी आपको समरी प्लस इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताया गया है। तो यही था आज का वीडियो, I hope पसंद आया होगा आपको। मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।